नमस्कार दोस्तो वेलकम तो मैं चैनल दोस्तो आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं पबजी से जुड़ी हुई दोस्तो जैसे कि आप जानते हैं कि पबजी जब भारत के अंदर बैन हुआ था तो आप में से बहुत सारी लोग परेशान हुए थे जो की पबजी लवर पबजी को यूज़ करते थे तो दोस्तो आज की वीडियो में बता दें कि पबजी जब बैन हुआ उसके बास से भारत के अंदर आज की डेट में दो ऐसे अप्लिकेशन दो ऐसे गेम्स हैं जो बहुत ज़्यादा तरक्की कर चुके हैं पबजी के जितने भी यूजर्स थे जब पबजी इंडिया के अंदर था तब से ही ये गेम्स मौझू थे लेकिन पबजी की पॉपलरिटी को देखते हुए ये गेम इतने ज़्यादा लोगों के नोटिस में नहीं थे या इतने ज़्यादा लोग इसको पसंद नहीं करते थे तो चलिए बात करते हैं वो कौन स इसके users में बहुत ज़्यादा एकदम इसके अंदर बहुत ज़्यादा इजाफा हुआ है और यहाँ पर आप देख सकते हैं 500 million plus यानि 5 billion से भी ज़्यादा इसके users आज की date में हो चुके हैं दोस्तों पहले से मौझूद था जब PUBG चलता था उस टाइम भी Free Fire लोग खेलते थे लेकिन यह इतना ज़्यादा पॉपुलर नहीं था जितना ज़्यादा की PUBG पॉपुलर था लेकिन PUBG के बैन होने के बाद इसके जितने भी PUBG के users थे वो ज़्यादा तर user Free Fire के उपर ही transfer हुए है या shift हुए है चलिए इसी list में हम बात करते हैं दूसरे गेम की तो उस गेम के बारे में भी आप जानते ही होंगे उसका नाम है Call of Duty दोस्तों यह लगबग लगबग PUBG के जैसा ही एक और गेम है लेकिन कुछ चीजे इसके अंदर अच्छी है जैसे graphics वगएरा तो कुछ चीजे दिरे बहुत popular भी होता चला जा रहा है यह पहले से मौजूद था लेकिन PUBG की popularity को देखते हुए यह इतना उभर के सामने नहीं आ पा रहा था लेकिन जो कि अब PUBG बैन हो चुका है तो लोग जो है वो इस तरफ shift होने लगे हैं और इसके भी जो users है अब 100 million plus हो चुके हैं और जादा मतलब अब बढ़ते ही चले जा रहा है यानि कि एक billion से भी जादा इसके users हो चुके हैं PUBG के जितने भी users थे वो भी यहाँ पर transfer होने लगे हैं Call of Duty और Free Fire यह दो ऐसे गेम है जिनोंने PUBG के users को take over कर लिया है और जितना भी profit जो PUBG को मिलता था वो जो profit है वो अब Free Fire और Call of Duty को अब यहाँ पर मिलने लगा है तो यह दो गेम हैं जिनोंने PUBG के users को अपनी तरफ खींच लिया है इनको हड़प लिया है यह आप कहें कि PUBG के जो पूरे users अब यहाँ पर shift कर गए है तो यह basic सी knowledge थी आपको बताने के लिए आपके साथ information शेयर करने के लिए तो आपको information कैसे लगी प्लेज बताईए आप मेंसे बहुत से लोग तो यह पहले से जानते भी होंगे तो यह सिर्फ basic सी information थी information कैसे लगी प्लेज हमें comment करके बताईए और आपकी क्या राया है वो भी हमें आप जरू साजा कीजिए comment box में comment लिखके और इसे अपने दोस्तों के साथ भी आप शेर कीजिए के लिए और हमारी नएँ-दो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जुरूर किया आप की स्कीन के पर सब्सक्राइब के लाल निशान के पर टच करके गंटी के निशान पर जरू टच कीजिए धन्यवाद